हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी के साथ पटल की बिल्कुल ही नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे देखते ही आप ज़रूर बनाएंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी आप सभी को अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पटल लिया है, जिसे मैंने पानी से पहले अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे पटल को अभी छीला नहीं है, हमें यहाँ पे पटल को पील करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पहले इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद एक नाइफ़ ले लीजिएगा और बिल्कुल इस तरह से कट लगाइएगा। बस हल्का सा हमें दो तीन साइड से कट लगा देना है, जैसे मैं अभी आपको अपनी वीडियो में दिखा रही हूँ। बिल्कुल इस तरह से बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। सब्जी तो हम सभी बनाते हैं पटल की फ्रेंड्स, पर ये रेसिपी शायद आप लोग नहीं बनाए होंगे। अगर बनाए हैं तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मैं सारे पटल को बिल्कुल इस तरह से कट लगा दूँगी। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें सारे पटल में कट लगा देना है। तो चलिए मैं फटाफट से सारे पटल में कट लगा दी हूँ। अब हाथों को कर लेना है ऑयल से ग्रीस। आप जो भी ऑयल खाते हैं वही तेल ले लीजिएगा, हाथों से ग्रीस कर दीजिएगा, हाथों में ऑयल डाल करके और सारे पटल में आपको लगा देना है तेल को। तो बिल्कुल इस तरह से सारे पटल को मैं उठाऊंगी और सारे में मैं यहाँ पे तेल लगा दूंगी। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे सारे पटल में तेल लगा करके तैयार कर लिया। अब नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। हमें यहाँ पे गैस को ऑन कर लेना है और फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर देना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे बनाएंगे। अब मैं यहाँ पे पटल को डाल दूँगी। अगर आपके यहाँ जाली हो तो आप जाली पे भी पटल को डाल सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे चूल्हे पे ही पकाऊंगी, गैस पे ही फ्लेम को लो करके। और बिल्कुल इस तरह से मैंने यहाँ पे दो पटल डाल दिया है। अगर आपके यहाँ जाली ना हो और आपको गैस में पकाने में प्रॉब्लम आ रही हो तो कोई बात नहीं, घबराइएगा, मैं दूसरा भी तरीका बता रही हूँ, घबराइएगा बिल्कुल भी मत। तो चलिए दूसरा तरीका ये है कि देखिए कोई भी लोहे का तवा ले लीजिएगा, बाहरी तले का बर्तन, और उसे गैस पे रख दीजिएगा। उस पर सारे पटल को रख देना है, फ्लेम को यहाँ पे कर देना है लो। और इस तरह से लहसुन भी मैंने ले लिया है, साबुत ही मैंने पूरा लहसुन ले लिया है। लहसुन को छीलने का कोई झंझट ही नहीं रहेगा। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है मिर्च, जो उसमें सूखी वाली मिर्च होती है ना, मैंने उसका इस्तेमाल किया। आप चाहे तो ग्रीन चिली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी एक बाउल ले लीजिएगा जिससे आप सारी पटल को ढक सकते हैं। तो सारे पटल को हमें इस तरह से ढक करके बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे उलटते पलटते हुए दो से तीन बार चेक करते हुए इसे पका लेना है। तो थोड़ी थोड़ी देर पे आप इसके ढक्कन को हटा करके आप चेक भी कर सकते हैं और बिल्कुल उसी तरह से पकाइएगा। तो चलिए मैं ढक्कन हटा कर एक बार आपको दिखा देती हूँ। देखिए बिल्कुल इस तरह से स्पॉट हो जाएंगे, देख सकते हैं आप यहाँ पे साइड साइड से हमारे पटल जो है वो पक चुके हैं और लहसुन भी पक चुकी है और मिर्च भी हमारी पक चुकी है। बहुत ही कम समय में ये झटपट बनती है। तो चलिए अब देख लेते हैं जो हमने गैस पे रखे थे पटल को वो हमारा पकाया नहीं। तो देखिए शायद से ये पटल भी बिल्कुल ही अच्छी तरह से पक चुके हैं। मैंने गैस को ऑफ कर दिया, अब इसे निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे जो मैंने तवा पे रखा था उसे भी देख लेते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं पलट लेती हूँ और इसे भी एक बार चेक करके आपको दिखा देती हूँ कि ये पटल हमारा पकाया नहीं। तो जब भी आप पटल को रखिएगा तवा पे ढक करके तो दो से तीन मिनट आप इसे उलटते पलटते हुए ढक करके पकाइएगा। देखिए पटल हमारा पककर तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे ठंडा कर लेते हैं। अब ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए जो मैंने गैस पे पकाए थे ये भी बिल्कुल ही अच्छी तरह से पक चुके हैं और ठंडा भी हो चुका है। बिल्कुल इस तरह से हमें ले लेना है। और ये जो मैंने तवा पे बनाया था पका करके, बिल्कुल वो भी हमारे तवा वाले भी पक चुके हैं। तो चलिए सभी को भी इकट्ठा कर लेते हैं। देखिए लहसुन भी हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है, देख सकते हैं ये ब्लैक ब्लैक से स्पॉट से आपको दिख रहे होंगे। ये हमारी चिली जो हमने रखा था वो भी पक चुके हैं। तो चलिए बहुत ही यम्मी और टेस्टी रेसिपी को बना लेते हैं। तो इन सभी पटल को हमें ठंडा कर लेना है और अच्छे से ठंडा होने दीजिएगा। उसके बाद हमें इसे पील कर लेना है। तो देखिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको प्रॉपरली इसे छीलना ही है, हमें बस जो जितने छिलके इसके हट रहे होंगे ना थोड़े बहुत उतने ही हटाएगा। ऐसे थोड़े बहुत इसमें छिलके लगे ही भी रहेंगे तो बहुत ही अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू वाली ये टेस्टी सी रेसिपी बन करके तैयार होगी पटल की। तो देखिए इस तरह से हमें इसके छिलके को हटा लेना है। आप नाइफ़ भी ले सकते हैं, नाइफ़ की भी सहायता से हटाना है। बस कोशिश कीजिएगा कि प्रॉपर छिलके को हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि पटल को तो हमने पहले ही वॉश कर रखा था। थोड़े बहुत जो इसमें स्पॉट्स से लग रहे हैं ना ब्लैक ब्लैक से, उसके साथ ही बनाइएगा। ये सौंधी सौंधी खुशबू वाली बहुत ही टेस्टी ये पटल की रेसिपी बनकर तैयार होती है। अगर एक बार आप बना लिए ना तो हर बार इसी तरह से आप पटल को बनाएंगे, यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये मेरी गारंटी है। तो देखिए अब मैं इसके बीज को निकाल लूँगी। जैसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना जिन्हें पटल की बीज खाना पसंद नहीं होती और पटल मोटे साइज़ का जो होता है उसमें कई बार हार्ड हार्ड जो होते हैं ना, हार्ड पार्ट बीज का, वो हार्ड हार्ड सा रहता है, तो उसे आप चाहे तो निकाल करके भी बना सकते हैं या फिर आप एज it is उसमें रहने दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चलिए मैं इस तरह से सारे पटल को छील ली हूँ और इसे अच्छी तरह से हमें मैश कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे देखिए लहसुन भी ले लेने हैं और लहसुन को भी मैं एक एक ऐसे खोल लूँगी, बिल्कुल आसानी से आप इसे छील सकते हैं। तो ज़्यादा ये टाइम भी नहीं लगते और इस तरह से लहसुन को भी पका करके भी इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने इसीलिए लहसुन को भी पका लिया है और सारे लहसुन को मैं यहाँ पे बिल्कुल छील लूँगी, बहुत ही आसानी से ये छील करके तैयार हो जाते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं यहाँ पे सारे लहसुन को भी छील ली हूँ। अब मैंने यहाँ पे मिर्ची भी ले लिया है, मिर्ची भी हमारी पक चुकी है। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, प्याज ले लेना है। एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज ले लिया है जिसे बारीक बारीक कट कर लिया है। इसमें हमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिएगा, साल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और इसे हमें कर लेना है अच्छी तरह से मिक्स, हाथों की सहायता से मिक्स करना है फ्रेंड्स। रुके रुके अभी स्किप मत कीजिएगा, अभी ये प्रॉपरली तैयार नहीं हुआ है, अभी तो इसकी मेन इंग्रेडिएंट्स बाकी ही है। तो देखते रहिए, फटाफट से हमें इसे मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छे से हमें मिक्स करके बनाना है। आप इसे मिक्सर जार में डाल करके बिल्कुल भी ग्राइंड नहीं कीजिएगा तो वो स्वाद नहीं आएगा फ्रेंड्स। हाथों से मसलिएगा, अब इसमें मैं थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी डाल दी हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल लेना है मिक्स वेज मसाले। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो मिक्स वेज मसाले डालें या फिर स्किप भी कर सकते हैं। दो चम्मच यहाँ पे सरसों का तेल डाल दीजिएगा। अब यहाँ पे अगर धनिया हो आपके पास तो धनिया के पत्ते भी डाल दीजिएगा और इसे हमें कर लेना है मिक्स। और मिक्स करने के बाद अभी इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स हमें डालना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे डाल लिया है अचार का मसाला। तो यहाँ पे अगर आपके यहाँ अचार हो तो आप ज़रूर लीजिएगा अचार का मसाला, अगर ना हो तो कोई बात नहीं है, आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो देखिए बन करके हमारी सुपर टेस्टी परवल का चोखा यानी कि परवल का भरता बनकर तैयार हो गया है। देखिए मैं खाकर अभी आपको बताती हूँ। वाह, सुपर टेस्टी परवल का भरता हमारा बन करके तैयार हो चुका है। खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी है। मैं भी आपको खा करके बता दी हूँ फ्रेंड्स, आप इसे फटाफट से बनाइए, यकीन मानिए आपके घर वालों को सभी को बहुत बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए मिलते हैं फिर से इसी तरह से एक आसान और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।